हेलो दोस्तो मैं राजविंदर सिंग आपका रामदा नेम आफ गोड चैनल में स्वाक्त करता हूँ आज की हमारी वीडियो एमाजोन के जंगलों पर है एमाजोन का जंगल दुनिया का सबसे बड़ा रेन फोरेस्ट जनकी वर्सावन है दुनिया का 20% अक्सीजन यहीं से आता है इसलिए इसे प्रित्वी का फेफड़ा भी कहते हैं यह यंगल 2.1 मिलियन वर्कवील में फैला हुआ है दक्षनी मेरिका से ब्राजिल तक फैले इस जंगल के बारे में कहा जाता है कि अगर यह कोई देस होता तो दुनिया का नौमा सबसे बड़ा देस होता अमेजोन के जंगल को एक तरफ दुनिया का सबसे खतरनाक जंगल भी कहा जाता है तो दूसरी तरफ इसे सबसे सुन्दर एक तरफ इसे खतरनाक जानबरों के लिए जाना जाता है तो दूसरी तरफ इसे मिलने वाली साफ पानी के लिए माना जाता है कि जहां जैब विपेताओं का भंडार है एमेजोन के जंगल नौ देसों से होकर गुजरते हैं इन जंगलों का करीब 60 फीसदी ब्राजील 13 फीसदी पेरू, 10 फीसदी कॉलंबिया और बाकी का हिस्सा एकवा, डायर, गौैना, वेंजोईला, बॉलीविया, सुनी राम और फ्रेंच गौैन से होकर गुजरता है बता दें के प्रिथवी पर जितने जीव हैं उसके एक तहाई को एक साथ आप एमेजोन के जंगलों में ही देख सकते हैं यहां 390 अर्वपेड़ हैं जिसमें 16,000 से ज़्यादा उनकी पर जातियां है इतना ही नहीं यहां 400 से ज़्यादा आदम जंजातियां भी रहती है इन जंजातियों का बाहरी दुनिया से किसी तरह का स्वंद नहीं है एमाजोन के जंगलों के कीड़ों की काफी चर्चा होती है माना जाता है कि यहां इतने हयार तरह के कीड़े और जंतू मिलते हैं कि उन से कुछ ही फीशदी के बारे में अब तक बग्यानकों को पता चला है यहां की बॉलेट चीटियां भी काफी खतरनाक होती है देखने में छोटी वाली इन चीटियों के डांक को जहर की तरह खतरनाक माना जाता है कहा जाता है कि इनके काटने पर गोली लगने जतना दर्द होता है चीटियों के बाद जहां की मकड़ियां भी चाचा होती है जहां तीन हजार से ज़्यादा इनकी परजातियां पाई जाती हैं जिसमें ज़्याता जहरीली होती हैं टारंटुला मकडी को सबसे खतनाक माना जाता है इनके भाल भी इतने खतनाक होते हैं कि आपकी आँखों में पढ़ जाएं तो सीशे की तरह इसे फोड देंगे एमाजोन नदी इस जंगल का मुख्य नदी है और इसकी लंबाई को मिलाकर दुनिया की सबसे लंबी नदी मानी जाती है आपको जानकर यहरानी होगी कि इतनी बड़ी नदी होने के बावजूद भी इस पे एक भी पूल नहीं है पेरू की एक वोटो सिटी विस्व का सबसे बड़ा ऐसा सेर है जहां तक पहुंचने के लिए रोड माजूद नहीं है इसलिए इसे सीक्रेट सिटी के नाम से भी जाना जाता है यह एमाजोन वर्साबनों के बीच काफी दुरगम इलाके में बसा हुआ है जिसकी अवादी चार लाक से जादा है इमाजोन वर्साबन में सूरिय की के ने धरती तक पहुंचने ही नहीं पाती इसलिए से अधिकतर जंगलों का धरातल अंधेरे में डूबा रहता है जबके केवल 1% सूरिय की केरने कहीं कहीं ट्री कनोपी से धरती तक पहुंचने में सफल हो पाती है एमाजोन में निवास करने वाली देकतर निवासी शहरों जाका स्वों में रहते हैं पर बरसाद के तिनों में माजो नदी का रूप बेहाद भ्यानक हो जाता है इस समय नदी लगबग एक सोनबे किलोमीटर तक चोड़ी हो जाती है लगबग तीन हजार पर जातियों की मचलियां माजो नदी में निवास करती है इन में मास खाने वाली प्रानहा मचली भी साल ही में बेज पिराना का भी पता चला है विस वका सबसे खतरनाक और बड़ा साप एनाकॉंडा भी यहीं पाया जाता है यह असानी से बेड़ वक्रियों को निगर लेता है पेंथर उंका तेंदू की एक पर जाती जो केबल एमाजो जंगलों में ही पाई जाती है यह बा तक कुछ समझ आए तब तक उसका काम तमाम हो जाता है थिंबल फ्रॉग एमाजोन में पाई जाने वाली मेडर की विसेश्ट पर जाती है इसका पता तूरू वाटर फॉल में चला यह देखने में जितना कार्शक उतना ही जहरीला होता है एमाजोन वार्शा में 2012 से के लिए लिया जाता है टॉक्स नाम पक्षी दिखने में तोते जैसा है पर आकार में इसका बड़ा इस रंग बिरंगे पक्षी की चोंच 6 इंच तक होती है यह कठ फोड़वा की तरहां तने की खोड़ में रहता है हर्प इगर देखने में बहुत सुन्दर हद तक उलू जैसा लगता है पर यह अन्या गिदों को ताक्तवर होता है बंदर इसका फेवरेट सिकार है इसके सेरके चारों और छोटे छोटे पंकों का गोला होता है और तो इसे अपनी अन्या पर जाती से लग करता है स्कॉलट में काउ एमाजोन में पाया जाने वाला सबसे रंगीन तो होता है इसके पंक लाल हरा लीला पीला के सर्याद रंगों के होते हैं इसे फल बहुत पसंद है बहुत यह तोते से यह काफी बड़ा कर सक होता है गाई आपको एमाजोन के बारे में ये फैक्ट कैसे लगे हमें कमेंट करके बताना अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक एंड शेयर कर देना और अगर आप चैनल पे नए हैं तो इसे प्लीज सब्सक्राइब कर ले क्योंके वीडियो बनाने में काफी में ताती है आपका वीडियो देखने के लिए धन्यवाद